हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं English class 9th की वर्कशीट नंबर 14 की, जिसमें दे रखा है question framing with helping verbs, यानी फ्रेमिंग क्वेश्चन है जो हेल्पिंग वर्ब की सहायता से अपने को बनाने हैं। लर्निंग आउटकम्स दे रखे हैं, learner ask questions in different context and situations, यानी आपको अलग-अलग यानी सिचुएशंस मिलेगी। लर्निंग स्किल्स रहेगी critical thinking, effective communication, grammatical proficiency. कैसे बनाना है? Question having answer yes no, begins with a helping verb, auxiliary verb से शुरुआत करना होता है। To make question we put a helping verb before the subject, उसके बाद में सब्जेक्ट को रखना होता है। If there is only main verb in answer, यदि मेन वर्ब आंसर के अंदर मेन वर्ब है, we put do does did before the subject. Subject से पहले अपन क्या करते हैं, यानी do does और डिड का यूज करना है, यानी उनको रखना है। जैसे एग्जाम्पल दे रखा है, frame question with the given statements. Example, yes he is going to Jaipur, हाँ वह जयपुर जा रहा है। अब उससे क्वेश्चन करना है, ये आंसर है जो पहले देंगे, ये आंसर है, अपने को क्वेश्चन बनाना होता है, framing question. Is he going to Jaipur, क्या वह जयपुर जा रहा है? तो वो उत्तर देगा हाँ, यस वह जयपुर जा रहा है। यस आई प्ले क्रिकेट, हाँ मैं क्रिकेट खेलता हूँ। डू यू प्ले क्रिकेट, क्या तुम क्रिकेट खेलते हो, यानी प्रश्न बनाना है अपने को। इसी तरीके से no I don't live in a city, नहीं मैं सिटी में नहीं रहता, आई लिव इन विलेज, मैं गांव में रहता हूँ। तो do you live in city, क्या तुम सिटी में रहते हो? अब उसका आंसर क्या देगा वो, यानी नहीं मैं सिटी में नहीं रहता। अब अपने को इसी तरीके से कुछ बनाने हैं, जैसे एक्सरसाइज दे रखी है, yes I work in a hospital, हाँ मैं हॉस्पिटल में कार्य करता हूँ। अब उससे पर्सन पूछेगा, यानी ये क्या है, ये क्वेश्चन है अपना। तो do you work in hospital, क्या तुम हॉस्पिटल में काम करते हो? नेक्स्ट है no I haven't learn today's lesson, तो बन जाएगा have you learn today lesson. Next है yes he has a car, हाँ वह कार, ही हैज ए कार, वह कार उसकी है। Does he have a car, क्या उसके पास कार है? हाँ उसके पास कार है। Yes I have passed class eight, तो बन जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब है वो बाहर लेनी होती है अपने को, अगर नहीं है तो उसमें डू डज डिड का यूज़ करना है। जैसे ये पहले लिखा, फिर आई को किस में चेंज कर दिया, यानी फ्रेमिंग क्वेश्चन में आई को यू में चेंज कर देते हैं, तो यहाँ यू लिखा, पास्ट का पास्ट, क्लास एट्थ की क्लास एट्थ और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इसी तरीके से नेक्स्ट है yes Pratima is very hard working, उससे पूछा जा रहा है हाँ प्रतिमा है वो बहुत कठिन मेहनती है, तो इज प्रतिमा, अब देखो इज यहाँ से पहले ले लिया, उठा लिया, फिर सब्जेक्ट वेरी, अब वेरी यहाँ पे आपको नहीं लगाना है। Hard working, is Pratima hard working, क्या प्रतिमा है वो मेहनती है।
नेक्स्ट है no my father is not a teacher. वो कहता है नहीं मेरे पिताजी टीचर नहीं है। तो उससे प्रश्न क्या बनेगा, is your father a teacher, क्या तुम्हारे पिताजी टीचर हैं? अब ये इसका आंसर होगा नहीं मेरे पिताजी टीचर नहीं है। नेक्स्ट है no we do not play in the evening, नहीं हम शाम को नहीं खेलते। अब वो पूछ रहा है do you play in the evening, क्या तुम शाम को खेलते हो? तो वो उसका आंसर होगा नहीं हम शाम को नहीं खेलते। नेक्स्ट है yes mister Sharma teach us English. Yes हाँ मिस्टर शर्मा है वो हमें इंग्लिश पढ़ाते हैं। तो does mister Sharma teach you English, क्या मिस्टर शर्मा तुम इंग्लिश पढ़ाते हैं? तो इसका उत्तर अपन क्या देंगे, यस। अगर पढ़ाते हैं तो क्या कहेंगे, yes mister Sharma teach us English, यानी मिस्टर शर्मा है वो हमें इंग्लिश पढ़ाते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा yes she gets up early in the morning, हाँ मैं सुबह जल्दी उठता हूँ। अब उससे प्रश्न क्या बनेगा, यानी ये क्वेश्चन कैसे बनाएंगे, does she get up early in the morning, क्या तुम सुबह जल्दी उठते हो? तो वो क्या कहेगा, यस हाँ, she get up she gets up early in the morning. Next है yes they are very helpful, हाँ वे बहुत सहायता करते हैं, बहुत मदद करते हैं। तो आर दे हेल्पफुल, क्या वे हेल्पफुल हैं, क्या वे मदद करते हैं? यस। नेक्स्ट है no we aren't practising for the dance competition, नहीं हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं यानी डांस कंपटीशन के लिए। तो प्रश्न कैसे बनेगा, are you practising for the dance competition, क्या आप डांस कंपटीशन के लिए तैयारी करते हैं या तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट है yes they were very good friends, हाँ वे अच्छे मित्र हैं, बहुत अच्छे मित्र हैं। तो क्वेश्चन कैसे बनेगा, वर दे गुड फ्रेंड्स, क्या वे अच्छे मित्र हैं। नेक्स्ट है yes Gopal was a clever man, हाँ गोपाल है वो बहुत चालाक व्यक्ति है। तो was Gopal a clever man, यहाँ आप वॉज की जगह डज का यूज करें, does Gopal a clever man. Next है yes Shalini lost her purse, हाँ शालिनी अपना पर्स खो दिया, या तो हो जाएगा did Shalini lose her purse, क्या शालिनी ने अपना पर्स खो दिया। नेक्स्ट है no the tortoise had not won the race, नहीं यानी कछुआ है वो रेस नहीं जीत पाया। तो आ जाएगा had the tortoise won the race, क्या कछुआ रेस जीत पाया? तो उसका आंसर हो जाएगा नहीं, नहीं जीत पाया। तो इस तरीके से अपने को इन फ्रेमिंग क्वेश्चंस का निर्माण करना है। I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आएंगे किस तरीके से इनको बनाना है। तो अच्छे से एक बार इनको दोबारा देख लें अगर समझ में नहीं आया तो, और अपनी workbook को अच्छे से भरते रहें। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया जहाँ से आप गणित और विज्ञान के कार्यपत्रक भी यानी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.